नमस्कार दोस्तों सुवागत आप सभी का एक गरम अगरण वीडियो में दोस्तो आज हम कमपारिजन करेंगे दो बहुत ही खास गाड़ियों का एक तो है निसान जी टियार और दूसरी है फर्रारी ला फर्रारी दोस्तों कॉंपेरिजनों को तीन अलग अलग जगा दो है माउंट चिलिया रैम्स और एक है एरिपोर्ट पे रिवर्स स्पीड टेस्ट तो गाइस अगर आप आप आच के वीडियो के लिए रेडियो तो लेट्स बिगिन तो गाइस हमने अब तक जितने भी टेस्ट करें अपने चैनल पे सारे स्पीड टेस्ट है लेकिन ये टेस्ट थोड़ा अलग है क्योंकि इन रैम्स का स्लोप बहुत ही ज़ादा है तो दोस्तों ये स्पीड टेस्ट नहीं ये कंट्रोल टेस्ट है तो आएए देखते हैं कि दोनों गाडियां कंट्रोल टेस्ट में कैसा परफॉर्म करती है दोनों गाडियां आपके सामने खड़ी है तो गाडियां बहुत ही भयंका लगरे है जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं आपको दोनों गाडियों का ओवर्वीव दे देता हूं और आपको closely दिखाता हूं कि दोनों गाडियां कैसी दिखती है उससे पहले लेकिन मैं आपको रैम्स दिखाता हूं जहांपे टेस्ट होने वाले है तो गैस देखें ड्रोन सोट मैं आपको दे रहा हूं यह रहे हो रैम्प काफी ज़्यादा हाइट पे है रैम्प आपको डाइब लगानी और यह टायर रहा और देखें सीधा नीचे लैंड करना यहां पर अपने को गाड़ी से पराशूट शायद खोलना पड़ेगा और इसके बीच से निकल के यहां पर लैंड करना है तो दोस्तों बहुत ही तगड़ा सीन होने वाला है मज़ा आने वाला है तो गैस लगे हाथ मैं आपको दूसरा रैम पर दिखा देता हूँ क्योंकि वो भी बहुत ही नजदीक है यह देखें यह रहा वो रैम्प दोनों रैम्प बने हैं माउंट चिलियाड की पाड़ी पर गैस आगे बढ़ते हैं और इस रैम्प को closely देखते हैं इसका base देखें कितना fantastic base है इसका और गैस यह देखें यह रहा वो end point यहां से अपने को jump लगाना है लेकिन मैं आपको पूरा view देता हूँ आ रहा हूँ देखें यह रहा वो final view यहां से अपने को जाना है और यह रहा वो jump point यहां से अपने को jump लगाना है और jump का लगाना है यह देखें guys यह खड़ी यहां पर ships और इन ships के ऊपर land करने के मारी कोशिश रहेगी I hope कि इनके ऊपर हम land कर जाएं तो देखते हैं कि land करते हैं नहीं अब मैं आपको दोनों गाड़ियों का overview दे देता हूँ फिर दोनों रैम्स पर हम बढ़ेंगे और last test होगा airport पे तो guys यह देखिए निसान GTR क्या बढ़िया कार है दोस्तों यह racing module में नहीं आती लेकिन फिर भी हम इसका race कराएंगे देखिए चार exhaust पीछे लगे हूँ है और देखिए लिखा हुए निसान GTR कैपिटिल में आर लिखा हुआ था तो guys side look देख पा रहे हो कितना बढ़िया side look है एक number का side look है इसका अब बढ़ते हैं दोस्तो फरारी ला फरारी की और यह देखिए side में इसका logo और यहां तक की टायर में भी logo बना हुआ है और back view इसके भी चार exhaust है और पीच में बना है horse फरारी का logo उपर देखिए फरारी लिखा हुआ है और side view इसका भी दासु है और इस side भी एक logo बना हुआ है जैसा कि आप देख पा रहे है आप दोस्तो मैं दोनों गाड़ियो का interior view दिखाता हूँ और फिर बढ़ते हैं दोस्तो speed test and control test की ओर तो guys देखे gate बहुत इसका दासु खुलता है उपर को और अंदर का मैं आपको interior अप दिखा जेता हूँ exhaust तो बहुत दासु थे और interior देखे guys एक number का interior है सामने देखिए analog meter हमें देखने को मिलता है और फरारी का logo है yellow background with black horse तो guys बहुत स्वारे switches यहां पर देखने को मिलते हैं हमें बहुत ही बढ़िया combination दे रहा है यहां पर color का black and red और right side में देखे सीट पे भी यहां पर फरारी का logo है लोगो इन्होंने हर जगा दिया हुआ है और पूरी खुली कार है जैसे कि आप देख पा रहे हो open car है तो बहुत ही गजब की कार है बहुत मुझा है इसको चलाने में look wise तो बहुत ही बढ़ी है और gate भी देखे क्या ऊपर को खुलते है ब बहुत ही बड़ा आर यहां पर लिखा हुआ है सामने और analog meter से कुछ सामने और electronic screen है राइट साइड में तो guys बहुत सारे switches भी हैं देखें यहां पर steering wheel पे बहुत ही गजब की कार लग रही है यह मस्त लग रही है बहुत कुल देखने में और देखें नॉर्मल कार की तरह है तो guys जरूर comment करके पनी favorite car बताएं अब हम चुरू करने वाले हैं Nissan GTR से लेकिन मैं आपको एक चीद दिखा दूँ यह जो ramp है देखें यहां पर जो यह slope है बहुत ही steep है तो यहां पर अपने को गाड़ी बहुत ही धीरी तरह से उतारनी पड़ेगी यहां पर अपने को speed कम र यह बच गई तो यहां पर देखें हमने full speed ले दिया क्योंकि हमें 20 से निकलना है देखें 200 प्लस के यहां पर speed है और 220 के असपास से जंप लिए हमने और यह देखें बिल्कुल 20 से लिए क्या बड़ी up handling थी और easy control है guys देखें क्या superior control है और यह just just यहां पर इसने touch करा है गिर almost 220 के और बिल्कुल beach of beach क्या perfect रहा दोस्तो अब देखें हमें थोड़ी सी right side को more नहीं पड़ेगी उस ring के और लेकिन नहीं जा पारी तो खोल देते हैं यहां पर parachute निकालते है तो यह सही जगा है यहां पर देखें हमने खोल दिया है पर parachute हमें खोलना पड़ेगा और यह यह next car जो की है Ferrari la Ferrari वो कैसा performance देपाती है तो guys आचो के हम next car के और जो की है Ferrari la Ferrari अब guys इस car में दिक्कती है कि यह बहुत ही जादा fast car है इसको handle करना बहुत ही जादा muscle होगा तो हमारा task ही है कि हमको इसको बहुत ही धीरे चलाना पड़ेगा लेकिन sufficient तेज चलाना पड़ेगा ताकि यह rings के बीच से भी निकल पाए तो देखिए guys pickup देखिए इतना तेज pickup है इसका और चार exhaust इसके पीछी चमक रहे है हमने देखिए बहुत ही धीरी कर दिया है यहाँ पे car ताकि easily जा पाए यहाँ पर देखिए हमने speed बढ़ा दिया है लेकिन हमें speed under control रखनी इसले हम बहुत देखिए 160 पे touch रख रहे है अब यहाँ पर speed बढ़ा देखिए ताकि कम से कम 20 से तो निकले और यह बीच से निकल चुकिए और landing यहाँ पर रखनी है देखिए बिल्कुल flat हो चुकिए car I hope बढ़िया landing हो पाएगी और यह बढ़िया landing हो गई यहाँ थोड़ी सी ठुक गई ह लेकिन landing बढ़िया नहीं थी उतनी हलकी से touch हुई है रिंग पे और यह देखिए हमने jump काफी early देदिया है यहाँ पर parachute भी early खोलिया है अब हमारी कोशिश यह रहेगी कि बीच ओ बीच निकला जाए तो पूरी यहाँ पर मैं science लगाने वाला हूँ पूरी math, science, physics, gravity सब curve ले रहा हूँ, curve लेके पर पूरा mode लूँ तो सही रहेगा, अब देखिए हम यहाँ पे मुड़ चुके हैं, अब हमें दोस्तों बिल्कुल सीधा जाना है, I hope यहाँ पे सीधा ही चुप चप चला जाएगा और बिन ठुके काम कर देगा, तो guys यह देखिए बीच से निकलन के बता है कि आपको कौन सी गाड़ी का performance जादा चलागा, handling के terms में, मतलब कौन सी गाड़ी के handling बढ़िया थी, तो यह तो हो गया, अब बढ़ते हैं, next task की और, तो guys next task में आप सभी का swagत है, यह है second ramp, जो मैंने आपको intro में already दिखा दिया था, intro के actually बात दिखा था, तो guys मैं मैं आपको एक बर फिट से closer look दिखाता हूँ, लेकिन दोनों guardian देखें क्या बड़िया लग रही है इस ramp पे, और again मैं आपको एक view देता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया, देखिए, इसकी भी slope है, यह भी थोड़ी steep है, तो again यहां से हमें Ferrari पे speed control करना है, और सामने दिखा दी थी पहले ही, तो इसका हम ज़्यादा कुछ नि दिखाएंगे, सीधा शुरू करेंगा बिना time waste करते हूए आपका, तो दोस्तों, यहां पे हम start करने वाले Nissan GTR के साथ, तो आइए देखते हैं कि यह कैसा performance देख पाती है तो guys इसने touch कर लिती 304 km और jump देखे, क्या बहतरीन jump लगा है, और हम पहुच नहीं वाले ship की और, और ship यह कह यह पहुच पाएगी, ओ शिट यह नहीं पहुच पाएगी लग रहा है, और यह गई पानी में, उपस, guys, landing तो उतनी बढ़या नहीं रही, लेकिन speed तो दोस्तों उसने बहुत ही दासू टच के थी 304 km और और इसका ground clearance है, वो भी काफी high है, यानि कि यह अराम से jump लगा पाएगी, यह दिक्कत हमें फरारी में आएगी, तो वो तो बाद में देखते हैं, पहले देख लेते हैं कि कितना gap रहा, ship और इसके बीच, तो देखे, ज़्यादा gap नहीं था, थोड़ी सी speed ओर होती तो पहुच जाते हैं, यह देखे, यह रहा माइकल, तो guys इससे तो बढ़े रहा, अब बढ़ते हैं next car की और जो की है लाफ फरारी, तो guys अब हम आचुके next car की और, अब race start करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूँ, कि यह जो car है, यह बहुत ही जादा fast एला फरारी, और इसका जो ground clearance है guys, यह बहुत ही जादा कम है, तो दोस्तों, पहले मैं आपको एक raw test करके दिखाऊँगा, मतलब मैं इसकी speed में कोई shade start नहीं करूँगा, कोई break नहीं लगाँगा, और आपको दिखाऊँगा की होगा क्या, तो देखे, मैं पूरी speed में आपे जा रहा हूँ, कोई यहाँ पे मैंने speed कम नहीं की, देखे, इतनी जल्दी इसने 200 टच कर लिया है, और देखे, गाइस क्या होगा, आप देखे रहे एक खुदी, यह देखे, हवा में उड़ गई है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, और बुई तरह से आपे देखे, land हो गई है, चलो, बच गए, गिरे नी, और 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 बच गए, गाइस, लेकिन, अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, जो इसके साथ होने वाली है, यह तो हो गया एक पार्ट, अब मैं आपको दूसरा पार्ट दिखाता हूँ, कि क्या हो सकता ह अगर हम स्पीड कम ना करें, तो गाइस, देखे, हमने फिट से स्पीड पकल दिया है, 250 के यहां पर टच कर दिया है, और यह देखे, जंप लेने वाले, और यह, उपस, यह तो यहीं पे रुख गई, यह तो हो गया गाइस, दोका, अब यह ऐसा हुआ है, क्यूंकि इसका ground क्लेरंस बहुत ज़्यादा कम है, और स्पीड बहुत ज़्यादा, तो गाइस, अब हम अगेन स्टार्ट करते हैं, और इस बार हम कंट्रोल मूवमेंट के साथ बढ़ेंगे, तो गाइस, देखे, हम पीछे आ चुके हैं, और हम बिल्कुल रेड़ी इस बार रेस देने के ल तो गाइस, अब अपने पूरा कंट्रोल रखते हुए, 240 की स्पीड बेराउंट पे जब लिया है, आई होप यह पहुच जाएगी, लेकिन लग तो नहीं रहा, इसको देखे कि यह पहुच पाएगी, और ये गई पानी में, और ये देखे गाइस, पानी में जा चुकी है, लेकिन मैं आपको एक बात बता दू कि निसान जीटियार से भी आगे गई है, मतलब शिप के और इसका डिसन्स काफी कमरा, 247 पे भी इसने काफी लंबी जंप लगाई है, जो कि निसान जीटियार ने लगाई ची 300 प्लस पे, तो यार ये दो बहुत ही तगड़ी बात थी, दोनों गाड़ियों का performance बहुत ही अच्छा रहा है, गाईस आप अपनी फेवरेट गाड़ी look wise and performance wise कमेंट करके बताएं कि आपको कौन जी गाड़ी look में भी and performance में भी अच्छे लगी है, अब हम बढ़ते हैं last test की ओर, जो कि है reverse speed test, तो गाईस यहापे आपका third और final test में जाप पाती है, तो गाईस देखें यहापे लाफ वालारी खड़ी है और हम start करने वाले हैं इसी से, और देखते हैं कि यह कितना जाप पाती है reverse gear में, तो दोस्तों हम पूर्री speed देने की कोशिच करेंगे और move करेंगे reverse में, तो आईए शुरू करते हैं तो गाईस यहापे लाफ वालारी ने टच की थी, 234 km पर आर, जो की आम गाड़ी के लिए front में भी जाना इतना मुश्किल होता है, तो गाईस क्या धमाकेदार speed थी, मसा आगे इसको चलाके, अब देखते हैं हमारी next car, जो कि है Nissan GTR, वो कितना जाप पाती है तो गाईस आचो के हमाँ पनी next car की और, जो कि है Nissan GTR, बिल्कुल उल्टा खड़ी है, कलर इस बर अलग है, आपने पिछली orange कलर में देखी, यह कलर blue है, model same है, सबको same है, तो गाईस आईए इसे test करते हैं, और देखते हैं, यह reverse में कितना जाप पाती है, पहले इसको और मोर्न अपड़े का, बिल्कुल माइनर सा, हाँ, अब बिल्कुल सही लग रहा है, तो गाईस अब हम start करते हैं, तो गाईस, निशान जीटियान ने यहाँ पर टच की थी, 203 किलोमेटर पर आर, तो यहाँ पर क्लेर देख जीट चुकी है, पर्रारी ला, फर्रारी, लेकिन गाईस, निशान ने भी धमाकेदार यहाँ पर टक कर दिया उसको, तो दोस्तो, अपनी फेवरेट कार, ओवरोल, मतलब लुक्स में भी, परफोर्मेंस में भी, स्पीड में भी, अपनी फेवरेट कार आपको इन तीनो फेक्टर को देखते हुए कमेंट करनी है, और बताना है कि आपको कौनसी गाड़ी बढ़िया लगी, तो दोस्तो, ये थो तो ठीप पूरी वीडियो, अब हम शुरू करेंगे, बिहाइंड थेउसीन, जहां हम आपको बताएंगे कि हमने वीडियो कैसे बनाई, तो दोस्तो, आएका शुरू करते हैं, बिहाइंड देउसीन फेयरे सूखत है, पहले बात कर लेते हैं, liegt में भी माउंटेन रैंप, ओपन फोर, निसान जी टी आर और फरारी लाफ फरारी सबीके लिंक में देतों का डिस्क्रिप्शन में तो आए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों बिहेंडर सीन में आप सबीका स्वागत है ये वीडियो को वो पार्ट है, जहाँ हम आपको बताते हैं कि हमने कौन-कौन से मोड जूज करके वीडियो बनाई दोस्तों, बिह intentioned party हम हर वीडियो के ऐंड में देते हैं और इस वीडियो के भी ऐंड में दे रहे हैं तो guys वीडियो में हमने 2 ramp यूज़ करें एक तो है double mega ramp और दूसरा है mountain ramp तो दोस्तो यहां से आपको इन दोनों को करना है डाउनलोड तो guys डाउनलोड करने के पद आपको पास इस तरह की दो फाइल आएंगी यह तो mountain ramp की फाइल है इस तरह आपके पास आएगी double ramp की फाइल तो game guys अब आपको open करना है menu trainer जो की खुलता है F8 से menu trainer खुलने के बाद आपको जाना है object spinner में फिर आपको जाना है मैंने saved files में फिर देखिए दोस्तों यहां पर जो आपने file paste किये वो आ गई होगी यह double mega ramp इसको खोले और load placement पे कर दीजे click तो देखिए दोस्तों मैंने click कर दिय है कुछी देर में खोलता हुगा तो देखिए दोस्तों यह file load हो चुकी है अब मैं आपको यह file दिखाऊंगा नहीं बार बार अब हम second ramp load करते हैं तो again menu trainer खोलेंगे back करेंगे back करेंगे मैंने saved files में जाएंगे और दोस्तो mountain ramp भी आहीं पे है तो इस पे जाएंगे और load placement पे क लिक करा है black screen आ गई है और यह देखे लोड हो चुका है तो guys देखिए आपर तीन गाड़ी आपको अलड़ी मिरती है और यह मैं सब को दिखाई चुका था आगे का तो मैं आपको फिर नहीं दिखाता अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि how to install Nissan GTR and Lamborghini Terzo यह फिर कोई भी आपको तो guys download करने के बाद आपके पास यह वाली file आ जाएगी इसको खोलिए अब देखिए दोस्तों अब आपको चाहिए होगा open 4 तो open 4 हम खोल लेते हैं अब आपको दोस्तों Grand Theft Auto 5 के windows में जाना है और यह देखे starting हो रहा है थोड़ा सा time लेगा यह start होने में start होती है हम आपको आगे का step बताते हैं तो guys देखे start हो चुका है अब आपको यहां पर edit mode को enable कर लेना है सबसे पहले edit mode देखिए अब आपको खोलना है modes का folder update अब आपको खोलना है 64 फिर आपको खोलना है dlc packs और यह जो दोस्तों GTR वाली file है इसको यहां से उठा कि यहां पर drag कर दिज तो इसको खोलिए फिर आपको कोलना है दोस्तो comment फिर data फिर आपको नीचे जाना है और यह रहा dlc list right click करिए edit करिए और दोस्तों यहां पर आपको जो file paste करने है देखिए मैंने यहां पर paste कर दिए यह आपको readme वाली file में मिल जाएगा तो readme file खोलिए तो guys देखिए यह वा आपको नीचे ड्रैग करके यह वाली file भी यहां पर कर लेनी है copy अब दोस्तों आपको again open for खोलना है उसी जगह पर dlc list आपको ऊपर जाना है अब दोस्तों आपको यहां पर जाना है extra title update data पर इसको right click करके edit करिए अब दोस्तों यहां पर आपको नीचे जाना है again enter मार के यह पर मैंने online already paste कर रखी है अब आपको दबाना है save और यह file हो चुके save अब आपको चलानी है game अब दोस्तों again आपको menu trainer खोलना है F8 दबाएए अब आपको जाना है object spooner में फिर आपको जाना है spawn entity into world में फिर आपको जाना है vehicle में फिर दोस्तों सबसे last में होता है input model अब Nissan GTR के सामने आ चुके Nissan GTR अब इसी तरह दोस्तों आप लोड कर सकते हो Ferrari love Ferrari या फिर कोई भी add-on car तो guys यह तो थी वीडियो अगर आपको पूरी वीडियो इंक्लूडिंग installation guide पसंद आई हो तो वीडियो को कर देना like जो जो चैनल पर नए है चैनल को कर देना subscribe आज के लिए तो नह हुआ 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 है